नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि ये जो आपकी क्लासें ली जा रही हैं ये आपकी UPSC और स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए, प्रीलिम्स को खासकर ध्यान में रखते हुए ली जा रही हैं। और आप देखेंगे कि हम लोगों ने History से बात शुरू की और सभी सब्जेक्टों को आपका कवर किया जाएगा। इसे आप लोग UPSC या स्टेट PCS के लिए फाउंडेशन कोर्स भी कह सकते हैं आप लोग। और आप सभी लोग बेहतर तरीके से जानते हैं मुझे लगता है। देखिए, आप लोग जब 10वीं 12वीं में या कॉलेज लाइफ में पढ़ते थे तो आपने देखा होगा कि आपके सामने एक पुस्तक रहती थी और आप उस उस पुस्तक में से क्वेश्चंस को रट लेते थे और आप देखते थे कि जब आप लोग पेपर देने जाते थे तो आप लोग उगल देते थे, आप लोग उसे छाप देते थे। और आपने देखा होगा कि सेम क्वेश्चंस रहता था जैसा कि आपकी किताब में छपा रहता था। लेकिन स्टेट PCS और सिविल सर्विस में, प्रीलिम्स में और ना तो आपका मेंस में आपका ज्यों का त्यों किताबों से क्वेश्चंस नहीं आता है। इसके लिए आप लोगों को इतिहास समझना होगा, तभी मुझे लगता है कि आप लोग सिलेक्ट हो सकते हैं। और आप सभी जानते हैं कि देखिए, इसीलिए तो कहते हैं कि 100 क्वेश्चंस अगर प्रीलिम्स में आते हैं तो 100 में से 100 सही कोई नहीं कर पाता है। या आप देखिए कि मुख्य परीक्षा में क्वेश्चंस आते हैं तो पता नहीं किस तरह का पूछ ले, कहां से पूछ ले। तो इसके लिए आप लोगों को अब रटने की जगह समझने की कोशिश करना चाहिए। और समझने का यही बेहतर तरीका है कि आप लोग NCERT जितने बार हो सके अधिक से अधिक बार पढ़िए आप लोग। और पहले प्रीलिम्स अगर आप लोग देने जा रहे हैं तो जो हम लोग क्लासें ले रहे हैं आपकी, इन्हें कवर करके जरूर जाइए। और आपकी टेबल पर कम से कम अपना सिलेबस रखिए अपने एग्जाम का, और अपने 5 से 6 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर भी रखिए और उन्हें समझने की कोशिश करिए। रटना छोड़ दीजिए, रटने से कुछ नहीं मिलने वाला है, ठीक है। और जैसा कि हम लोगों ने पिछली क्लास में आपके प्राचीन भारत को देखा हुआ था और उसमें बात की हुई थी कि हमें कौन-कौन से चैप्टर प्राचीन भारत में कवर करने हैं। तो पहला हमारा चैप्टर है प्रागैतिहासिक एवं ताम्र पाषाण काल के बारे में। और इस पर आप देखिए कि इस क्लास को आप लोग देखिए और बताइए अगर आपके कुछ सुझाव हों तो उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे और एक सामान्य जानकारी आपको देने की कोशिश करेंगे, बहुत ही साधारण शब्दों में रहेगा। सिंधु सभ्यता से पूर्व का समय प्रागैतिहासिक काल कहलाता है और इस काल के इतिहास की जानकारी का प्रमुख साधन पाषाण से बने विभिन्न प्रकार के औजार हैं और इसलिए इस काल को आमतौर पर पाषाण युग के नाम से आप लोग जानते हैं। इस काल में लेखन की शुरुआत नहीं होती और कोई लिखित विवरण भी नहीं मिलता है। एक तरह से आप ऐसा मान लीजिएगा, कोई ऐसा काल था जिसके समय में उस समय लिखने की कोई व्यवस्था नहीं थी, कोई कॉपी किताब नहीं थी कि उस समय किसी ने लिख दिया और हम उस समय के बारे में उस किताब से जानकारी इकट्ठी कर लें।
समझ रहे हैं आप लोग? तो आप देखेंगे प्रागैतिहासिक काल में जो भी उस समय के औजार रहे हैं, जो भी आप देखते हैं जीवाश्म रहे हैं या पाषाण, जो भी औजार रहे हैं, उन्हीं से हम लोग उस समय की जानकारी इकट्ठी कर लेते हैं। और हाँ, एक बात और आपको बता देता हूँ, इन सभी क्लास के लिए आपकी एक स्पेशल प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। इसी में आपकी सभी क्लासें बढ़ी रहेंगी, ठीक है। अब बात करते हैं मानव के विकास की। आज हम लोग जिस रूम में हैं, आप सभी जानते हैं कि उस रूम में ना तो कभी हम थे, क्योंकि हम में विकास होता रहा है। पहले हम लोग देखते थे कि आदि मानव थे, बंदरों के रूप में थे, आप समझ रहे हैं। तो मानव का विकास कहाँ से हुआ है? तो भूवैज्ञानिक दृष्टि से पृथ्वी करीब 48 अरब पुरानी है। किसकी बात हो रही? पृथ्वी की बात हो रही कि जी अरब 48 अरब वर्ष पुरानी है। और इस पर जी, जीवन कब प्रारंभ हुआ? तो जीवन का आरंभ 35 अरब पूर्व हुआ। पृथ्वी हमारी 48 वर्ष पुरानी है और जीवन इस पृथ्वी पर 35 अरब वर्ष पूर्व का है, ठीक है। और 35 अरब वर्ष पूर्व एक कपि समूह उष्णकटिबंध के घनों जंग, घने जंगलों से बाहर निकल आया था। कपि आप समझ रहे हैं, बंदरों के रूप में एक तरह से आप कहिए। जल परिवर्तन के कारण एक तरफ जहाँ जंगल सिमटते जा रहे थे, वहीं दूसरी तरफ कपि संख्या जंगल की तुलना में बढ़ती जा रही थी। और एक कपि जंगल की सीमा पर मंडराते मंडराते रहते थे और आगे चलकर मैदानी जीवन के लिए अनुकूलित हो गए। और इस अनुकूलन से तीन महत्वपूर्ण परिवर्तन आए। एक तो आप देखेंगे ये उपकरणों के प्रयोग करने लगे, अर्ध उत्तान मुद्रा में चलना, हाथों का मुक्त हो जाना। एक तरह से आप सभी जानते हैं कि आज भी आप देखिए जंगल साफ होते जा रहे हैं और मानव विकास करता जा रहा है। तो उस समय भी आप देखिए जो बंदर वहाँ से निकले वो उपकरण बनाकर अपना जीवन यापन करने लगे। आप समझ रहे हैं, हाथों को मुक्त कर दिया, अब उनके हाथ भी काम करने लगे। पहले हाथ उनके पांव के रूप में काम करते थे, ठीक है। अगर हम लोग प्राक इतिहास की पर एक नजर डालें तो मानव विकास की समझ के लिए पृथ्वी के भूगर्भिक विकास को समझना पड़ेगा आपको। पृथ्वी का वर्तमान कल्प नूतन नूतन जीव नूतन जीव महाकल्प है। मनुष्य की पूर्वज परंपरा मध्य नूतन से शुरू हुई, क्योंकि दो करोड़ वर्ष पूर्व भारत में शिवालिक निक्षेपों से रामा के पिथेकस के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं और अत्यंत न्यूनतम काल से प्राक इतिहास की प्राक इतिहास की शुरुआत होती है। और पाषाण के मिले औजारों की प्रकृति के आधार पर इसे निम्न अवस्थाओं में वर्गीकृत करते हैं। यहाँ ऊपर कुछ पॉइंट हैं, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। रामा पिथेकस, रामा पिथेकस लगभग दो करोड़ वर्ष पूर्व की बात है। यह पूर्वज समूह विभाजन की एक शाखा बन गया था। आस्ट्रेलोपिथेकस, ऑस्ट्रेलो या पिथेकस, इसमें इसे खुले घास के मैदान ढूंढना पसंद किया इसने और मानव का आदि पूर्वज बनाए। यह पूर्व अत्यंत न्यूनतम काल में प्रकट हुआ। फिर आप यहाँ का आपका है पैंथे पिथेकैंथ्रोपस या होमो इरेक्टस या फिर इरेक्टस कहते हैं, इरेक्टस आरंभिक मध्य अत्यंत न्यूनतम काल में समय की बात हो रही है, अत्यधिक विकसित मानव जाति का था। फिर आप देखेंगे नियंडरथाल या फिर पैकिंग मानव, मानव पूर्वजों में सबसे प्रा सब में पहले प्राणी जिन्होंने न केवल हिमाच्छादित क्षेत्रों को चुन, की चुनौती को स्वीकार किया बल्कि समशीतोष्ण क्षेत्र के भीतर पहुंच गए। फिर आप देखेंगे होमोसेपियंस लगभग तीस हजार वर्ष पूर्व आधुनिक मानव का विकास हुआ। जिस रूप में हम लोग देखते हैं ना, ये तीस हजार वर्ष पूर्व ही इसका क्या हुआ, विकास हुआ इस रूप में, ठीक है। अब आप लोग पाषाण काल को देख लीजिए, इसे तीन भागों में बांट देते हैं। एक तो आपका पूरा पाषाण काल, एक मध्य पाषाण काल और एक आप देखेंगे नव पाषाण काल। और पूरा पाषाण काल की अगर टाइम पीरियड की बात करें तो छह लाख से दस हजार वर्ष पूर्व, और मध्य पाषाण काल में देखेंगे तो दस हजार से चार हजार वर्ष पूर्व, और नव पाषाण काल का रहा है दस हजार से या चार हजार से, और आप देखेंगे विश्व में चार हजार से और भारत में देखें तो सात हजार से दो हजार वर्ष पूर्व तक नव पाषाण काल रहा। सबसे पहले इसमें पुरा पाषाण काल के बारे में बात कर लेते हैं तो इसका समय पीरियड छह लाख से दस हजार वर्ष पूर्व तक रहा। इस काल में मनुष्य का जीवन पूर्णतः प्राकृतिक था और हम लोग एक तरह से प्रकृति पर ही पूरी तरह से निर्भर थे। वे प्रधानता अखेट पर निर्भर रहते थे। उनका भोजन मांस और कंदमूल हुआ करता था, यानी कि हम लोग शिकार करके अपना भोजन पेट भरते रहते थे और मांस के रूप में कंदमूल फल यही खाते रहते थे। इस काल का काल का केवल खाद्य पदार्थ खाद्य पदार्थ उपभोक्ता था और खानाबदोश जीवन व्यतीत करता था। उसका आवास स्थल शैलाश्रयों के नीचे अथवा खुले स्थान में हुआ करता था। अब आप सोच सकते हैं कि उस समय ना तो कोई जानकारी थी तो किस तरह का उनका जीवन यापन रहेगा। ये देख लीजिए, ये महाकल्प हो गया, कल्प, काल और समय और जैविक जीवन। तो इसमें आप देखें तो सेनोजोइक, क्या सेनोजोइक, इसमें तृतीयक पूरा नूतन युग, और इसमें आप देखेंगे छः छः दशमलव पाँच करोड़ वर्ष पूर्व ये विशाल स्तनपायी रूप में होता था। फिर आप देखेंगे आदि नूतन युग, ये पाँच दशमलव पाँच करोड़ वर्ष पूर्व की बात है। अल्प न्यूतन ये तीन दशमलव पाँच करोड़ वर्ष पूर्व की बात। मध्य नूतन ये आप देखेंगे दो दशमलव पाँच करोड़ वर्ष पूर्व की बात है, कपि समूह में हो गया था। अति नूतन पचास लाख वर्ष पूर्व की बात है, मानव सम। नियोजोइक चतुर्थ कल्प अत्यंत नूतन, इसमें अठारह वर्ष पूर्व मानव प्रजातियां। न्यू नूतनतम ये आप देखेंगे दस हजार वर्ष पूर्व की बात हो।
आप यहाँ से देख लीजिएगा, ये मानव विकास की श्रृंखला है एक तरह से। यहाँ से आप लोग को, लोगों को दिख ही रहा होगा और मुझे लगता है देखना चाहिए आप लोगों को। एक तरह से बच्चे को आप लोग देखते हैं ना हमारे समाज में, उसी तरह आप समझिए। पहले बच्चा आप देखते हैं कि आता है, जन्म लेता है तो वो बैठना तक नहीं जानता है, फिर आप देखते हैं वो घुटनों के बल, फिर आपने देखा हो टिक के चलता है, अंत में वो बिल्कुल खड़ा होने लगता है। तो ये आप देखेंगे ऑस्टो जो ऑस्ट्रेलोपिथेकस, ए होमो इरेक्टस, निएंडरथल, होमो और आधुनिक मानव, इस तरह से, ठीक है। ये आप देखिए मानव विकास की प्रक्रिया रही है, यहाँ से शुरू हुई और यहाँ जाकर आप देख खत्म हो रही है। और आप सोचिए कि यहाँ भी आप सोचिए कि कपड़े नहीं पहन रहे हैं, वो आप देखिए जो भी जानवरों की खाल या पत्ता से अपने बतन शरीर को ढक रहे हैं, समझ रहे हैं। तो ये विकास चलता रहता है मानव का। आप देखते हैं कि पहले मोबाइल नहीं थे, फिर मोबाइल आया, तो हम भी विकास करते रहते हैं। भारत में ये प्रस्तर युग के महत्वपूर्ण स्थल हो गए, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। इन्हें अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। पहले भारत इस, भारत में भारत इस तरह से ही माना जाता है, ठीक है। इसमें अगर आप देखें तो ये आपका क्या हो गया, ऊपर ऊपर बिल्कुल जाइए ऊपर, ये हो गया आपका संघाव, ये, ठीक है। ये आप देखेंगे मेहरगढ़, ये आप देखेंगे सिंधु नदी जा रही है, ठीक है। ये आपका रोहिणी हिल, जयरूक, ये आप देखेंगे थोप, मुगारा, ये आप देखेंगे डीडवाना, होकरा, ये आप देखेंगे पुष्कर, जालौर, ये आप देखेंगे बागौर, फिर आप देखेंगे ये आपका लमनाज, रोजड़ी, या फिर आप देखेंगे पावागढ़ पहाड़ी, ये नर्मदा नदी जा रही है। भीमबेटका, आदमगढ़ की गुफाएं, ये आपकी यमुना नदी है और गंगा नदी है। ये आप देखेंगे महादहा और यहाँ बेलन सराय नहर राय, ये और ये बेलन नदी स्थल है यहाँ। बीरभानपुर, ये महानदी है आपकी गोदावरी कृष्णा नदी, ठीक है। और यहाँ आप देखेंगे नेवासा, मुंबई, ठीक है, बम्बई, चिरकी, ये चिरकी है, ये आपका हंसगी है। फिर आप देखेंगे तुंगभद्रा नदी आपको देखने को मिल जाएगा। ये आपका रेनगुटा, अतिराम पक्कम, गुड़ियाम गुफा, टेरी स्थल, इन सभी को भी याद रखिएगा। ये आपका पड़ोसी श्रीलंका आ गया, देख रहे हैं, ठीक है। पहले आप देखते थे कि जो पाकिस्तान था और बांग्लादेश का जो हिस्सा था वो हमारे ही अंदर में आता था, ठीक है।
भारत में पुरापाषाण युग को औजार प्रौद्योगिकी के और जलवायु में होने वाले परिवर्तन के आधार पर तीन अवस्थाओं में बांटते हैं। ये पुरापाषाण की बात, पुरापाषाण युग की बात हो रही है, तो आप देखेंगे कि इसमें पुरापाषाण काल की अगर हम बात करें तो इसमें आप देखेंगे पूर्व पाषाण काल में बांटते हैं, छह लाख से एक लाख वर्ष पूर्व के बीच के का समय रहता है। मध्य पुरापाषाण काल एक लाख से चालीस हजार वर्ष पूर्व के, उत्तर पुरापाषाण काल ये पैंतालीस हजार से एक हजार पैंतालीस हजार से दस हजार वर्ष पूर्व के समय के बीच रहता है आपका कौन सा, उत्तर पुरापाषाण काल। अगर हम सबसे पहले पूर्व पाषाण युगीन संस्कृति की बात करें जिसका समय छह लाख से एक लाख वर्ष पूर्व रहता है, और वर्ष पूर्व कहने का मतलब होता है कि देखिए आप लोग, एक बात सीधी सी बात है कि इससे पहले की बात हो रही है, ठीक है। भारत में पाषाण सभ्यता की खोज सर्वप्रथम अठारह सौ तिरसठ में रॉबर्ट ब्रूस फुट ने मद्रास के पास स्थित पलक पलवरम नामक स्थान पर की थी। ये आप लोग जरूर लाइन याद रखिएगा। भारत में पाषाण सभ्यता की खोज सबसे पहले किसने की? रॉबर्ट ब्रूस फुट ने। कब? अठारह सौ तिरसठ की बात है। कहाँ? मद्रास के पास स्थित पलवरम नामक स्थान पर। और इस सभ्यता का उदय और विकास पिति नूतन काल यानी कि प्लाइस्टोसिन युग में हुआ। इस काल के मुख्य औजार आप देखेंगे हस्तकुठार, कुल्हाड़ियां, विदारणी, क्लीवर, एकमुखी गंडक, खंडक, चौपर थे। ये औजार सिंधु नदी, सरस्वती, ब्रह्मपुत्र और गंगा के मैदानों को छोड़कर भारत के काफी बड़े क्षेत्र में पाए जाते हैं। इस काल के उपकरणों को दो प्रमुख भागों में विभाजित करते हैं आप लोग, क्योंकि आप समझिए उस समय शुरुआत थी, उनके पास कोई इस तरह का लोहा फोहा तो था नहीं, लोहा आप देखिए कि वो औजार बनाना सीख जाएं या इस तरह की तकनीक नहीं थी, तो वो आप देखते हैं पत्थर से ही अपना काम चलाना शुरू कर देते हैं। अगर पूर्व पाषाण युगीन औजारों को देखें तो चापर, चापिंग, पेबुल संस्कृति, इसके उपकरण सर्वप्रथम पंजाब की सोहन नदी घाटी पाकिस्तान से प्राप्त हुए और इस कारण से इसे आप लोग सोहन संस्कृति भी कहते हैं। और इस क्षेत्र के व्यवस्थित अन्वेषण से पहले पहली बार सांस्कृतिक क्रम परंपरा का प्रमाण मिला और इस संस्कृति में बट्टी कास्म उपकरणों की प्रधानता है, जिन्हें साधारणतः गंडा से या गंडक उपकरण का रूप दिया गया। एवी वैली प्रारूप के अपर अपरिष्कृत हस्तकुठार इस काल के औजारों में प्रमुख थे। ये आपको दिख भी रहे होंगे। शुरुआत जीवन में हम लोग जब समझ रहे हैं तो इस तरह के हम लोग औजार बनाते थे। देखिए इस तरह के, ये आप सोचिए कि भाला टाइप का हो गया, समझ रहे हैं। ये आप देखिए हाथ में पकड़ के इसे कुछ दबाना है, ठीक है।
अब बात करिए सोहन घाटी में सबसे महत्वपूर्ण अनुसंधान 1935 में होता है और डी टेरा के नेतृत्व में एल कैम्ब्रिज अभियान दल ने किया। और सोहन घाटी के उपकरणों को आरंभिक सोहन, उत्तरकालीन सोहन, चौंतरा या विकसित सोहन नाम दिया गया। और उत्तरकालीन सोहन के अंतर्गत चौंतरा ने से प्राप्त उपकरणों का विशेष महत्व है और चौंतारा उत्तर तथा दक्षिण की परंपराओं का मिलन स्थान था। और दूसरी ही आप देखेंगे हैंड हैंड एक्स संस्कृति और इसके उपकरण सर्वप्रथम मद्रास के समीप वद मदुरे और अति परक्कम से प्राप्त किए गए। ये साधारण पत्थरों के से कोर और फ्लैग प्रणाली द्वारा निर्मित किए गए। अब देखिए इनके उपकरणों में भी जो भी इनके हथियार बनाए जा रहे हैं इनमें भी आप लोग विकास देखेंगे, ठीक है। और इस समृद्ध क्षेत्र आपको देखना है तो पंजाब की सोहन घाटी पाकिस्तान में है, पहलगांव एक कश्मीर में आपको देखने को मिलेगा, बेलन घाटी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में, भीमबेटका मध्य प्रदेश के होशंगाबाद में। ये कई बार क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है। सोलह आर सिंगी तालाब ये राजस्थान नागौर में, निवासा महाराष्ट्र अहमदनगर में, अति अतीर पक्कम ये मद्रास में। ये पूछ लेगा कि भीमबेटका कहाँ है, तो ये सभी आपको स्थल भी याद होना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं मध्य पुरापाषाण काल के बारे में। और एक लाख से चालीस हजार वर्ष पूर्व की बात है। इस काल के औजार प्रौद्योगिकी की बुनियादी विशेषता थी और शल्क पपड़ी निर्मित औजार उद्योग औजार शल्कों पर बनाए गए थे। बटी कास्मों में जैसे जसपर चर्ट या इसी तरह के चमकदार सैल का प्रयोग किया जाता था। शल्क विनिर्माण और उसमें भी लवा लवाई तकनीक का चलन बढ़ गया और फलकों की अधिकता के कारण इस काल को फलक संस्कृति कहते हैं। क्या कहते हैं? फलक संस्कृति कहते हैं। और इसमें आप देखें अगर तो मध्यकालीन उपकरण वेधक, वेधक खुरोचनी, फलक जैसे स्थूल शल्क, वैधनिया, इस काल के औजार अधिकांशतः मध्य भारत, दक्खन, राजस्थान, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटक, उड़ीसा से प्राप्त हुए। अब आप देख रहे होंगे, देखिए, ठीक है, इस तरह से आपको औजार आप लोग देखते होंगे कि आज एक समय हुआ करता था आपके घरों में, आप लोगों ने ही देखा होगा कि कोई भी आप लोग धनिया या मिर्च कुछ बांटने के लिए, उसे पीसने के लिए सिलवट्टा हुआ करता था। आजकल आप देखिए नई नई तकनीक आ चुकी है, उसे भी घर से हटा दिया गया है। तो ये मध्य पुरापाषाणी औजार हो गए। फिर आप बात करते हैं उत्तर पुरापाषाण काल, ये इसका समय रहता है पैंतालीस हजार से दस हजार ईसा पूर्व तक। ईसा पूर्व। और एक बात और आप लोग जान लीजिए, कई लोगों के मन में रहता है एडी और बीसी में कंफ्यूजन रहती है, ईसा पूर्व में और ईसवी में। देखिए ईसा के जन्म के पूर्व की जो भी समय रहता है उसके आप देखिए कि उसे क्या कहते हैं, ईसा पूर्व कह देते हैं, बीसी कह देते हैं। और ईसा मसीह के जन्म के बाद की तिथि को आप लोग एडी कहते हैं या ईसवी कह देते हैं। जैसे मान लीजिए कि मेरा जन्म या आपके किसी आपका जन्म किसी तारीख को होता है और आपके पिताजी से मान लीजिए कि एक तारीख को होता है और आपके पिताजी से कोई कहे कि आपके एक घर आपने कब बनवाया था, मान लीजिए आपके पिताजी ने वो घर आपके जन्म के पहले बनवाया होता, तो वो बोलेंगे बेटे के जन्म के पहले, ईसा पूर्व, यानी कि पहले की तिथि। और अगर उन आपके पापा ने घर बाद में बनवाया तो बोल देंगे बेटे की, बेटे के जन्म के बाद। समझ रहे हैं आप लोग? तो उसी से जीरो तारीख मान लिया, ईसा जन्म, ईसा मसीह के जन्म को जीरो मान लिया, उसके आगे पीछे की घटनाओं को ईसा पूर्व कह दिया, और बाद की घटनाएं जो भी हुई, तिथि आती है जो, उसे ईसवी कह दिया। ठीक है, इस काल में होमोसेपियंस का विकास हुआ और इस काल में चित्रकला का भी विकास हुआ, जिसका उदाहरण बिंद बिंद क्षेत्र से के शैलाशय से बने कुछ गुहा चित्र। इस काल का प्रधान पाषाण उपकरण ब्लेड था और ब्लेड पतले तथा सक्रिय आकार वाला वह पाषाण फलक था जिसके दोनों किनारे समानांतर होते थे, जो लंबाई में अपनी चौड़ाई से दूना होता था। इस काल में अन्य औजार खुरचनी, वैदनी, आरी, तल, तच्छनिया, बैधनिया, चाकू आदि होते थे। इन्हें आप लोग देख भी रहे होंगे। अब आप सोचिए कहाँ से शुरू हुए थे। पहले आप लोग यहाँ देख लीजिए, ये औजार थे, देखिए इस तरह के। फिर आप देखिए कि विकास हुआ, मानव ने इस तरह के औजार बनाने शुरू किए। फिर आप देखिए और मानव में विकास हुआ, वो समझदार हुआ और वो इस तरह के औजार बनाना शुरू कर दिया उसने। तो आपके उत्तर पाषाण युगीन जो भी औजार हो गए, ये आपके समृद्ध क्षेत्र हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। बेलन, सोन घाटी, ये आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में, सिंहभूम झारखंड में, जोगदत्ता, भीमबेटका, बजूरी, रामपुर, ये बागौर, ये आप देखेंगे मध्य प्रदेश, पटके भर भदने, इनाम गांव महाराष्ट्र, रेणुगुंता, तेमुला, करनूल गुफाएं आंध्र प्रदेश, भोरापुर द्वाब कर्नाटक, विसदी ये गुजरात में। ठीक है, इन स्थलों से कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। इस युग में मानव जीवन में कुछ विशेष परिवर्तन दृष्टिगोचर होते हैं और यद्यपि अब भी मनुष्य को जीविका का मुख्य साधन शिकार ही था, यानी कि अभी तक भी अभी भी वो लोग शिकार पर ही अपना जीवन यापन करते थे। तथापि सामुदायिक जीवन का विकास इस समय ज़्यादा सुदृढ़ रहा। अनेक व्यक्ति झुंडों या कुलों में रहते थे। अब यानी कि आप सोचिए कि एक साथ रहने लगे, जिन्होंने आगे चलकर परिवार को जन्म दिया। और यद्यपि सामाजिक असमानताओं और व्यक्तिगत संपत्ति की भावना का उदय भी नहीं हुआ, यानी कि कहने का मतलब है इनका कि वो एक झुंड में तो रहने लगे थे, लेकिन वो संपत्ति नहीं जानते थे कि ये हमारा घर है, ये हमारा खेत है। ठीक है, वो अभी भी आप देखिए शिकार एक जगह एक जगह से दूसरी जगह जाके अपना पेट पूजा करते रहते थे। मोटे तौर पर पुरुषों और महिलाओं में श्रम विभाजन प्रारंभ हो चुका था, यानी कि महिलाओं का काम बढ़ चुका था और पुरुषों का काम अलग हो चुका था। और पुरुष सामान्यतः उनका काम रहता था भोजन संग्रह का कार्य और महिलाएं घर की देखभाल करती थी। कहने का मतलब है कि पुरुषों का काम उस समय क्या रहता था कि शिकार करना, किसी तरह से खाना पीना की व्यवस्था करना, और महिलाओं का काम रहता था कि वो घर का काम करें।
यानी कि आप देखिए कि बच्चों को संभालना और जो भी इस तरह का कार्यक्रम रहता था। निवास के लिए गुफाओं के अतिरिक्त संभवतः झोपड़ियां भी बनाई जा, जाती थी। यानी कि अब मानव झोपड़ियां भी बनाने लगा। हड्डी से बनी हुई सुइयों की सहायता से जानवरों के चमड़े को वस्त्र के रूप में सिलकर पहनना जाता था। यानी कि अब अपने कपड़े भी एक तरह से अपना तन बदन भी ढकने की कोशिश करने लगा। कला एवं धर्म के प्रति भी लोगों की अभिरुचि बढ़ी। नक्काशी, चित्रकारी दोनों रूप में कला व्यारो व्यापक रूप से देखने को मिलती है। यानी कि अब आप देखिए कि मानव समझदार होता जा रहा है। भीमबेटका की गुफाओं से उत्तर पाषाण कालीन गुफा चित्र मिले और एक चित्र ऐसे अंधेरी गुफाओं में बनाए गए जहां प्रकाश का पहुंचना कठिन है। कुछ चित्रों को बनाते समय तो कलाकार को बैठने में भी कष्ट उठाना पड़ता होगा और इसलिए अनेक विद्वान कहते हैं कि विद्वानों की धारणा है कि चित्रित गुफा मंदिरों के सादृश्य थे, इन्हें बनाने वाले एक विशेष वर्ग के व्यक्ति जादूगर पुरोहित रहते थे। और आप समझिए कि इतना ही, यहीं से आप देखिए सामाजिक भेदभाव शुरू होता है, जो पशुओं को बस में करने का उपाय करते थे। अगर ऐसी बात रही होगी तो, तो इस समय से सामाजिक विभेद का भी आरंभ हो गया होगा कि ये निचली जाति का, वो ऊंची जाति का, ये ताकतवर, ये कम ताकतवर, क्योंकि एक वर्ग विशेष का प्रभाव इससे परिलक्षित होता है। यह वर्ग बिना परिश्रम के ही जादू के बल पर भोजन प्राप्त करता था और बाद में इसी कारण समाज में पुरोहितों का प्रभाव बढ़ गया। चित्रकला के अतिरिक्त नक्काशी की जाने लगी। अस्थियों और हाथी दांत से सुंदर मूर्तियां भी बनने लगी, जिनका कुछ धार्मिक महत्व भी महत्व भी होने लगा। ठीक है, पूरा पाषाणकालीन संस्कृति बहुत लंबी अवधि के दौरान विकसित हुई है। इस अवधि सामान्यतः आप समूचे विश्व में आप देखेंगे चार, चार लाख वर्ष पूर्व से दस हजार वर्ष पूर्व तक मानी जाती है। भारत में यह संस्कृति पश्चिम में सौराष्ट्र और राजस्थान, पूर्व में विंध्याचल, छोटा नागपुर तक विस्तृत थी। यह संपूर्ण क्षेत्र पुरापाषाणकालीन सांस्कृतिक क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र, कर्नाटक इस सांस्कृतिक क्षेत्र के कुछ विभेद थे। इस समग्र संस्कृति के दौरान मनुष्य मुख्यतः घाटियों, पहाड़ियों, ढलानों पर, नदी के किनारे और गुफाओं में रहने रहता था। तो अब आप समझिए कि मनुष्य और भी अच्छा एक तरह से विकसित होता जा रहा है, वो नए नए काम कर रहा है, खोजें कर रहा है। ठीक है, फिर आप देखेंगे मध्य पाषाण काल क्या आता है। मध्य पाषाण काल उच्च पुरापाषाण युग का अंत और 9000 ईसा पूर्व के आसपास हिम युग के अंत के साथ ही हुआ और जलवायु गर्म और शुष्क हो गई। जलवायु के परिवर्तन के साथ ही पेड़ पौधों और जीव जंतुओं में भी परिवर्तन, जीव जंतुओं में भी परिवर्तन परिवर्तन हुए और मानव के लिए नए क्षेत्रों की ओर अग्रसर होना संभव हुआ। यह काल पुरापाषाण काल और नवपाषाण काल के मध्य संक्रमण को दर्शाता है। इसे इस काल को याद रखिए, संक्रमण काल भी कहते हैं। इस काल में भी मनुष्य मुख्यतः शिकारी और खाद्य संग्राहक ही रहा, परंतु शिकार करने की तकनीक में परिवर्तन आ गया। यानी कि कहने का मतलब है कि अभी भी आप देखिए कि मानव शिकार और इस तरह से इकट्ठा करके खाना ही अपना गुजारा जो भी रहता था करता रहा। लेकिन क्या रहा कि शिकार करने की तकनीक में परिवर्तन आया। कैसे आया? अब वह छोटे छोटे जानवरों का भी शिकार करने लगा, जैसे मछलियां, पक्षी। पशुपालन का प्रारंभिक साक्ष्य भी इसी काल में मिलता है। मध्य प्रदेश के आदमगढ़ और राजस्थान के बागौर से इस काल में पिछे पास तकनीक का विकास हुआ, जैसे तीर कमान, आप समझ रहे हैं, और अच्छे औजार बनाने लगा। इस काल में सूक्ष्म उपकरण प्राप्त हुए जिसे माइक्रोलिट्स कहते हैं। इस काल के महत्वपूर्ण उपकरण ब्लेड, क्रोड, नुकीला औजार, त्रिकोण, नवचंद्राकार, समलंब औजार, ये आपको देखने को मिलेंगे। ये आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। मध्य पाषाण युग के मुट्ठे लगे औजार हो गए। और इसमें आप देखेंगे, ये आप देखिए कुछ चित्र भी आप लोगों को इस तरह के दिखेंगे। ये, ये, ये सब मिलकर इसका शिकार कर रहे हैं। इसे भी देखिए, ये इंसान है, इसका शिकार करने की बात। तो ये भी आपको मध्य शैल कला चित्र इस तरह के बनाए गए। और चित्र आप देखिए बनाए गए तो उस समय इस तरह की घटनाएं होती होंगी। अगर हम लोग देखिए मध्य पाषाण काल के महत्वपूर्ण स्थलों की बात करें तो मध्य का पाषाण काल पाषाण स्थल राजस्थान, दक्षिणी उत्तर प्रदेश, मध्य व पूर्वी भारत, दक्षिणी भारत में कृष्णा नदी से दक्षिण से दक्षिण में पाए जाते हैं। और कुछ अन्य प्रमुख स्थल हैं। पश्चिम बंगाल में बीरभूम, बीरभानपुर हो गया, और आप देखेंगे गुजरात में लंगन लंगनज हो गया, तमिलनाडु में टेरी समूह, या मध्य प्रदेश में आदमगढ़, और राजस्थान में बागौर, गंगा घाटी में सराह नाहर और राय एवं महादया महादा, ठीक है, सहार सराह नाह नाहर राय एवं महादया भारत के सबसे पुराने मध्य पाषाणकालीन स्थल हैं। और यहाँ से स्तंभ गर्त सर्वप्रथम के सा, साक्ष्य मिलते हैं। राजस्थान के बागौर से पाषाण के साथ लोहे काल के उपकरण और मानव कंगाल भी मिले। यानी कि आप समझिए कि राजस्थान का जो बागौर था, यहाँ से लोहे भी लोहा के उपकरण भी यहाँ मिले। यानी कि अब माना जाने लगा कि यहाँ लोहा लोहे का उपयोग भी किया जाने लगा था। गुजरात के लंगनाज से लघु पाषाण उपकरण, पशुओं की हड्डियां, कब्रिस्तान, चौदह मानव कंगाल, कुछ मिट्टी के बर्तन भी प्राप्त हुए। भीमबेटका से मानव अंत्येष्टि के प्रमाण भी मिले। मानवीय आक्रमण युद्ध के प्रारंभिक साक्ष्य सराह सराय नाहर राय से प्राप्त हुए। लेखनिया से सत्रह नरकंगाल महादया दहा दया के किसी न किसी समाधि में स्त्री पुरुष के साथ दफनाने के साक्ष्य। अग्नि का प्रयोग मध्य पाषाण काल को पुरापाषाण काल से अलग करता है। और गुजरात के लंगनाज और उत्तर प्रदेश के सराह नाहराय और महादया से गर्त चूल्हे के साक्ष्य मिले। यानी कि अब माना जाने लगा कि इस समय अग्नि का एक तरह से आविष्कार हो चुका था, ठीक है, अग्नि का उपयोग करने लगे थे, मांस को भून के खाने लगे थे लोग, ठीक है। और आप देखिए कि सामाजिक प्रथा आ चुकी थी एक तरह से, आप देखिए लोग दफनाने लगे थे, समझ रहे हैं आप लोग। भोजन पकाने की कला की शुरुआत इस काल में हुई। सराह सराय नाह नाहर राय से आठ गर्त चूल्हे की प्राप्त हुई, जो सामूहिक जीवन पद्धति की ओर संकेत देता है। तो ये आप देखिए, अब बात करते हैं हम लोग नवपाषाण काल की, न्यूलिथिक एज। नवपाषाण काल को न्यूलिथिक शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम ए जॉन लोवाक ने अठारह सौ पैंसठ में अपनी पुस्तक Prehistoric टाइम्स में किया था। इनका नाम भी याद रखिएगा। भारतीय परिप्रेक्ष्य में नवपाषाण संस्कृति की शुरुआत बलूचिस्तान पाकिस्तान के मेहरगढ़ से हुई, जिसका समय सात हजार ईसा पूर्व बताया जाता है और विश्व स्तरीय संदर्भ में नौ हजार ईसा पूर्व से प्रारंभ हुई। डी गार्डन चाइल्ड ने इस संस्कृति को अपने आप में पर्याप्त अन्न उत्पादक अर्थव्यवस्था बताया और इस संस्कृति को निम्न की निम्न विशेषताएं हैं। अब कहने का मतलब है कि अब आप सोचिए कि जो मानव था वो कोई उत्पादन करने लगा था अन्न का, अब बुआई भी करने लगा था, एक तरह से कृषि काम करने लगा था, पशुओं को पालने की व्यवस्था भी हो चुकी थी, पत्थरों के औजार का घर्षण और उन पर पॉलिश करके बनाने लगा था, मृदभांड बनाने लगा था, ग्राम समुदाय का प्रारंभ हो चुका था। तो आप कह सकते हैं कि काफी समझदार हो गया था। अभी तक विचार था कि सर्वप्रथम पश्चिम एशिया में कृषि व पशुपालन की शुरुआत हुई थी। कहाँ? पश्चिम एशिया में। वहां से विसरण द्वारा अन्य क्षेत्रों में इसका प्रसार हुआ, परंतु अब यह धारणा परिवर्तित हो गई। ऐसा माना जाने लगा है कि विभिन्न क्षेत्रों में इसका विकास स्वतंत्र रूप से हुआ। मेहरगढ़ में पाँच हजार ईसा पूर्व से पहले इस स्थान के लोग मृदभांड का प्रयोग नहीं करते थे। दक्षिण भारत में पाई गई नवपाषाण बस्तियां पच्चीस सौ ईसा पूर्व से अधिक पुरानी नहीं है। भारत के दक्षिणी और पूर्वी भागों में ऐसे स्थल महज एक हजार, एक हजार ईसा पूर्व के हैं। नवपाषाण युग के लोगों द्वारा व्यवहार में लाई गई कुल्हाड़ियां के आधार पर बस्तियों की नामांकित भाग निर्धारित किए गए। इसमें आप देखेंगे उत्तर पश्चिम, उत्तर क्षेत्र और उत्तर क्षेत्र कश्मीर घाटी, दक्षिणी, दक्षिण पूर्व उत्तर प्रदेश, इलाहाबाद, मिर्जापुर, मध्य पूर्वी क्षेत्र, उत्तरी बिहार, पूर्वोत्तर क्षेत्र, असम, मेघालय, गारो पहाड़ियाँ। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और आप देखिएगा मध्य पूर्वी क्षेत्र, छोटा नागपुर, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, ये आप देखिए नवपाषाणिक हड्डी के औजार हो गए। अब आप सोचिए कि और बेहतर वो लोग औजार बनाने लगे। उत्तर पश्चिम में कश्मीर एवं महत, एक महत्वपूर्ण नवपाषाणिक स्थल है। यहाँ बुर्जहोम और बुर्जहोम एवं गुफकराल प्रमुख स्थल हैं, जहाँ से गर्त निवास यानी कि नीचे जमीन में निवास करने लगे थे लोग गड्ढे खोदकर। मृदभांड की विविधता और पत्थर व हड्डियों के विभिन्न औजारों का प्रयोग, सूक्ष्म माइक्रोलिथ उपकरणों का अभाव मिलता है। बुर्जहोम में भूमि के नीचे निवास का साक्ष्य मिला है। शिकार करना, मछली पकड़ना संभवतः कृषि से भी इनका परिचित था। सबसे महत्वपूर्ण पालतू कुत्ते का मालिक के सबके साथ दफनाया जाना, तो आप सोचिए कि इस समय कुत्ते को पालतू बनाया जाने लगा था। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है आपके वन डे एग्जाम में कि सबसे पहले किस जानवर को इंसानों ने पालतू बनाया था? तो याद रखिए कुत्ते को। किसे? कुत्ते को, ठीक है। और आप सोचिए कितना लगाव हुआ करता था कि कुत्ते को अपने मालिक के साथ दफना दिया जाता था। उत्तर पश्चिम में मेहरगढ़ भी एक महत्वपूर्ण स्थल था। यहाँ गेहूं की तीन और जौ की दो किस्में प्राप्त हुई हैं। मेहरगढ़ को जरूर याद रखिएगा। यहाँ गेहूं की तीन और जौ की दो किस्में प्राप्त हुई हैं। ये लोग संभवतः खजूर का भी उत्पादन करते थे। कच्ची ईंटों के आयताकार मकान में रहने लगे थे। अब आप सोचिए कि कितना विकास हो चुका है, अब मकान भी बनाने लगे। और पश, उत्तर पश्चिम में स्वात घाटी में सराय खिला एक महत्वपूर्ण स्थल है। बेलन घाटी में महत्वपूर्ण नवपाषाणिक स्थल कोल्डी हवा, चौपानी, मांडो, महागड़ा। कोल्डी हवा से वन एवं कृषि जन्य दोनों प्रकार के चावल के साक्ष्य मिले और यह धान की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य है। चौपानी मांडो से संसार में मृदभांड के प्राचीनतम साक्ष्य मिले। यहाँ से नवपाषाण का पाषाणिक प्रारंभिक चरण के प्रमाण, व्यवस्थित ग्रामवास के आरंभिक प्रमाण मिले। मध्य गंगा घाटी में प्रमुख नवपाषाणिक स्थल चिरांद, छपरा, चेचर, सैनुआर, ताराडीह आदि। बेलन घाटी में चौपानी मांडो से तीन किलोमीटर दूर स्थित महागड़ा से गौशाला के साक्ष्य मिले। दक्षिण भारत के प्रमुख नवपाषाणिक स्थल कर्नाटक में मास्की हो गया, ब्रह्मागिरी हो गया, हल्लूर, कोडक्कल, पिकलीहल, संगनकलन, टेकलकोट्टा और तमिलनाडु में आप देख, तमिलनाडु से पोचमपल्ली और आंध्र में आप देखेंगे उतनूर। दक्षिण भारत में प्रयुक्त होने वाली पहली फसल थी रागी। क्या? रागी। कृषि यहाँ गौड़ ही थी और यहाँ नवपाषाण काल एक हजार ईसा पूर्व तक रहा। इस समय यहाँ महापाषाण कालीन संस्कृति का उदय हुआ। नवपाषाण पाषाण काल में कृषि उपकरण में खंती कुदाल का प्रयोग होने लगा। नवपाषाण युग में हुए आर्थिक परिवर्तनों ने सामाजिक एवं सांस्कृतिक जीवन को भी प्रभावित किया। जनसंख्या में वृद्धि हुई, बड़ी संख्या में बस्तियां बसाई गई। श्रम विभाजन, पुरुष और स्त्री में विभेद इस समय से प्रकट हो गया स्पष्ट। और विभिन्न व्यवसायों में दक्षता प्राप्त किए हुए किए हुए किए हुए व्यवसायों का अलग वर्ग तैयार होने लगा। और जैसे कुम्हार, बढ़ई, एक तरह से आप देखिए कि समाज में बंटवारा हो गया उनके काम को लेकर, कुम्हार, बढ़ई, कृषक इत्यादि। व्यक्तिगत संपत्ति की भावना का विकास हुआ। अब लोग समझने लगे कि हमारी संपत्ति है, तुम्हारी संपत्ति, हमें ये इकट्ठा करना है, इस पर कब्जा करना है, जिसने सामाजिक और एवं आर्थिक असमानता को जन्म दिया। उत्पादन के कार्यों में पुरुष वर्ग की महत्वपूर्ण भूमिका निभाने लगा और फलता धीरे धीरे मातृसत्तात्मक समाज का स्वरूप पितृसत्तात्मक बनने लगा। मातृसत्तात्मक कहने का मतलब होता है कि देखिए माताओं की भी भूमिका है, वहां माताओं को भी तरजीह दी जा रही है। लेकिन पितृसत्तात्मक में आप देखते हैं कि वहां पिता, पिता मुख्य रहता है, पिता के बाद पुत्र ही रहता है, ठीक है। और पुरातात्विक प्रमाणों में से तो इस समय के सामाजिक और राजनीतिक जीवन के विषय में कोई विशेष जानकारी नहीं मिलती है, परंतु समाज शास्त्रियों ने प्राचीन एवं आधुनिक जनजातियों के विषय में जो अन्वेषण किया है उससे पता चलता है कि नवपाषाणिक जातियां कुल चिन्हों के आधार पर कबीलों में संगठित थीं और कबीले का मुखिया राजा के समान ही कार्य करता था, यद्यपि उसका पद मनोनीत या निर्वाचित होता था।
नवपाषाणिक मानव प्राकृतिक शक्तियों की पूजा करता था, जैसे मातृदेव मातृदेवी की पूजा, मंदिरों पुरोहितों का अभ्युदय नहीं हुआ था इस समय। किंतु जादूगरों का समाज और धर्म पर पूरा प्रभाव था। पुनर्जन्म में लोगों का विश्वास बढ़ता जा रहा था। मृतकों को कब्र में दफना कर उनके साथ उनकी आवश्यकताओं की वस्तुएं रख रखी जाने लगी थी। लोग सोचने लगे थे कि उन्हें मरने के बाद भी चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। इस तरह नवपाषाण युग में ही सभ्यता के मूल तत्व प्राप्त होते हैं, जिनका विकास धातु युग में हुआ। कृषि, पशुपालन, शिल्प, व्यवसाय इसी काल में विकसित हो गए थे। आर्थिक परिवर्तनों ने सामाजिक परिवर्तन भी ला दिया। कबीले, समाज, परिवार, पितृ सत्तात्मक तत्व, व्यक्तिगत संपत्ति की भावना का उदय, शासन का प्रारंभ स्वरूप, धर्म के प्रति लोगों की बढ़ती आस्था, जादू टोने इत्यादि का प्रभाव इस युग में आरंभ हो गया। और इन परिवर्तनों का मानव सभ्यता के विकास में बहुत बड़ा योगदान है। आगे चल के धातु युग में इनकी और अधिक प्रगति हुई। मानव बर्बर से सभ्य बन गया। वस्तुतः नवपाषाणिक ग्राम संस्कृतियों से ही कांस्य युगीन शहरी सभ्यताओं के उदय का मार्ग प्रशस्त कर दिया। तो आप समझ रहे हैं कि मानव काफी विकास कर चुका था अभी तक, और इन सभी क्षेत्रों को जो बताया हुआ है इनमें काफी वो महत्वपूर्ण भूमिका निभा चुका था। अब बात आती है नव पाषाण स्थल की। किसकी? नव पाषाण स्थल की। ये नव पाषाण स्थल देख लीजिए, इनसे हो सकता है कि आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछ ले, और ना पूछे तो फिर भी आपको नवपाषाण काल स्थल आपके देखना चाहिए, आपको मालूम होना चाहिए। देखिए आपको ये map दिखाई दे रहा है आपके सामने। ऊपर से शुरू करते हैं, घाली घाली गाय, सराय मेखला और इस्लामाबाद। ये आप देखेंगे बुर्जहोम, श्रीनगर, गोफक गुपकराल, किले और गुल मोहम्मद, क्वेटा और मेहरगढ़। ठीक है, ये पाकिस्तान में आप जा चुका है। ये दिल्ली आप देख ही रहे हैं। फिर आप नीचे आइए, यमुना गंगा हो गई। ये आप देखेंगे कि आपका चिछार हो गया, चिरांद हो गया, महागढ़ा, ये कोल्डी हवा, पटना। ठीक है, यहाँ आप देखेंगे तो गुवाहाटी, गुवाहाटी। यहाँ आप देखेंगे तो सारू ताऊ। ये आप देखेंगे मारकडोला, सेल सेल बलगिरी और दौजली है हैंडिंग। ये कोलकाता आप देखेंगे, ये बरु बरूडीह, कुचाई, भुवनेश्वर हो गया, नागपुर, ये नर्मदा ताप्ती हो गई। ये आप देखेंगे नागार्जुन कोंडा। और नीचे आइए आप लोग उन्नूर। फिर आप देखेंगे तिक्कलकोटा, कोडेकल, मास्की, संगनकल्लू, ये टरडाल, कोपगाल, हल्लूर। ये आप देखेंगे पलवाय, ब्रह्मगिरी, टी नरसीपुर, हिमिज, पेयमपल्ली। ठीक है, ये आप लोगों को मुझे लगता है कि याद रखना चाहिए, आपकी एक सामान्य जानकारी के लिए बहुत बेहतर रहेगा। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं ताम्रपाषाण काल के बारे में, और इसमें आप देखें तो जिस काल में मनुष्य ने क्या हुआ, जिस काल में मनुष्य ने पत्थर एवं तांबे के औजार का साथ साथ प्रयोग किया उस काल को आप लोग ताम्रपाषाणिक काल कहा जाने लगा। सीधी सी बात है कि अब तांबे का भी उपयोग किया जाने लगा था, तांबे के भी औजार बनाने शुरू हो गए थे। सर्वप्रथम जिस धातु को औजारों में प्रयुक्त किया गया वह थी तांबा। और ये कई बार पूछ लेता है कि सबसे पहले मानव ने किस धातु का उपयोग किया था, तांबे का। ऐसा माना जाता है कि तांबे का सर्वप्रथम प्रयोग 5000 ईसा पूर्व में किया गया था। और अध्ययन की सुविधा के लिए हम ताम्रपाषाणिक स्थलों को दो भागों में बांटते हैं। एक तो आपका परवर्ती हड़प्पा हड़प्पा संस्कृतियां और एक है आपका अन्य ताम्रपाषाणिक कालीन संस्कृतियां। सिंधु सभ्यता के पतन के पश्चात कुछ ऐसी ताम्रपाषाणिक कालीन संस्कृतियां अस्तित्व में आई जिन पर सिंधु सभ्यता का प्रभाव देखा जा सकता है और इन्हें परवर्ती हड़प्पा संस्कृति के नाम से आप लोग जानते हैं। ताम्रपाषाण काल के लोग मुख्यतः ग्रामीण समुदाय के थे। किस तरह के थे? ग्रामीण क्षेत्र में रहते थे, ग्रामीण समुदाय के। भारत में ताम्रपाषाण अवस्था के मुख्य क्षेत्र दक्षिण पूर्व राजस्थान में आहार और गिलुंद, पश्चिमी मध्य प्रदेश में मालवा, कायथा, एरन, पश्चिमी महाराष्ट्र और दक्षिणी पूर्वी भारत में सबसे विस्तृत उत्खनन पश्चिम में महाराष्ट्र में हुए, जहां अहमदनगर अहमदनगर में जोरवे, निवासा, दैमाबाद, पुणे में चंदौली, सोनगांव, इनामगांव आदि ये सभी स्थल जोरवे संस्कृति के सांस्कृतिक हैं। और माला मालवा ताम पाषाणिक संस्कृति की एक विलक्षणता है। मालवा मृदभांड जो ताम पाषाणिक मृदभांड में उत्कृष्टतम माना गया है। आहार का प्राचीन नाम तामवती अर्थात तांबे की वाली जगह। गिलुंद इस संस्कृति का स्थानीय केंद्र माना जाता है। यहाँ एक बिस्तर फलक उद्योग और यहाँ आप लोग औजार देख लीजिए कि अवशेष मिले। जौरवे संस्कृति ग्रामीण थी, फिर भी इनकी कई बस्तियां जैसे दैमाबाद, इनाम गांव नगरीकरण की प्रक्रिया का प्रारंभ हो गया था। इन्हें देख लीजिए, आप देख रहे हैं, देख रहे हैं, देखिए इस तरह का आप देख रहे हैं कि अब विकास हो चुका था। तापाषाण के लोग वस्त्र निर्माण से सुपरिचित थे, वस्त्र भी पहनने लगे थे। इस काल में लोगों की संस्कार और धार्मिक संप्रदाय के बारे में कुछ आभास मिलने लगा। संस्कार की जो आप लोग बात करते हैं, धार्मिक संप्रदायों की बात करते हैं, उसी की बात हो रही। महाराष्ट्र के लोग मृतक को अस्थि कलश में रखकर अपने घर के फर्श के अंदर उत्तर दक्षिण दिशा में रखते थे, दफनाते थे एक तरह से। ये लोग मातृ देवी की पूजा करते थे और वृषभ धार्मिक संप्रदाय का प्रतीक था इनका। ताम्रपाषाणिक काल के स्थल हो गए, जिन्हें भी याद रखें, कई बार ये पूछ लेता है। ठीक है, इसमें आप लोग आपके पास सामने map देख ही रहा है, ये सिंधु हो गया और यहाँ से शुरू ऊपर से करते हैं। बहद बहदराबाद ये आपका, फिर आप देखेंगे राजपुर परसों, लाल किला सैफई और दिल्ली जोधपुर गणेश्वर नोहे। फिर आप देखेंगे गिलुंद आहाड़, फिर आप देखेंगे नागदा, यहाँ आप आएंगे तो ये है आपका अतरंजी खेड़ा, नरहन और सोहेगोरा, चिरांद, ठीक है, एरन, कायथा, महेश्वर, सावल्दा, प्रकाश, नवदा टोली, नासिक, जौरबे देमाबाद, निवासा, चंदौली, इनाम गांव, आपे गांव, ठीक है। और यहाँ देखें तो पांडु, राजार, देवी, महेश दल और ये कोलकाता हो गया आपका, ठीक है। ये बंगाल की खाड़ी, अरब सागर। अगर हम लोग ताम्रपाषाण समुदाय के चाकों पर बने काले और लाल मृदभांडों का प्रयोग करते थे, जो ताम्रपाषाण काल के जो समुदाय थे, लोग थे, ये आप देखेंगे काले और लाल मृदभांडों का प्रयोग करते थे और चित्रित मृदभांडों का प्रयोग सर्वप्रथम इन्हीं लोगों ने किया। दक्षिण भारत में नवपाषाण अवस्था आलक्षित रूप से ताम्रपाषाण अवस्था में परिणता हो गई थी और अतः इन संस्कृतियों को नवपाषाणिक ताम्रपाषाण संस्कृति नाम दे दिया गया। पश्चिम भारत में संपूर्ण समाधान, पूर्वी तथा पूर्वी भारत में आंशिक समाधान प्रचलित था और ये लोग लेखक लेखन कला से अनभिज्ञ थे और सबसे बड़ी ताम्रलिपि मध्य प्रदेश के गुंगेरिया से प्राप्त हुई। यानी कि कहने का मतलब है कि पश्चिम भारत में ये संपूर्ण समाधान पूरी तरह से सबका समाधान कर देते थे, ठीक है। और पूर्वी भारत में आंशिक समाधान, यानी कि आप देखिए कुछ जलाने के बाद या दफनाने के बाद छोड़ देते थे, ठीक है। और आप देखते थे कि चील का वो ये उस समय भी खाते होंगे। ये महत्वपूर्ण स्थल है, इन्हें भी देख लीजिए। मालवा, उत्कृष्टतम ताम्रपाषाण मृदभांड, नवदा टोली, इतने सारे अनाज अन्यत्र कहीं नहीं मिले हैं जितने नवदा टोली से मिले हैं। दैमाबाद गोदावरी, सबसे बड़ी बस्ती कलश समाधान, दिशा उत्तर दक्षिण दिशा। इनाम गांव, एक किलेबंद बस्ती, यहाँ हाथी दांत शिल्पकार चूना बनाने खिलौने बनाने वाले यहाँ मिले। महाराष्ट्र में जौरवे संस्कृति द्विस्तरीय निवास यहाँ मिले आपको। फिर आप देखेंगे कि आपका कोटदीजी, आमरी, कालीबंगा, गणेशों से हड़प्पा के उदय की पृष्ठभूमि बनाई है। कालीबंगा और बनावली प्राक हड़प्पन अवस्था और ताम्रपाषाणिक अवस्था। ताम्रपाषाणिक बस्तियों के लुप्त होने का कारण अत्यल्प वर्षा सूखा रहा है। ताम्रपाषाण संस्कृति ग्रामीण पृष्ठभूमि पर खड़ी हुई थी। अगर आपसे कभी कोई पूछता है कि ताम्रपाषाणिक बस्तियों क्यों लुप्त हो गई थी, क्यों नष्ट हो गई थी, तो आप बता सकते हैं कि कम वर्षा हो रही थी, सूखा भी पड़ने लगी थी। कुछ महत्वपूर्ण ताम्रपाषाणिक संस्कृतियां, आहार संस्कृति लगभग इसका समय रहता है 2100 से 1500 ईसा पूर्व के बीच। कायथा संस्कृति लगभग इसका समय आप देखेंगे 2450 से 1700 ईसा पूर्व। मालवा संस्कृति इसका लगभग आप देखेंगे 1900, कितना 1900, 1900 से 1400 ईसा पूर्व। सावलदा संस्कृति लगभग 2300 से 2000 ईसा पूर्व। जौरवे संस्कृति लगभग आप देखेंगे 1500 से 900 ईसा पूर्व। प्रभास संस्कृति ये 2000 से आप देखेंगे 1400 ईसा पूर्व। रंगपुर संस्कृति लगभग आप देखेंगे 1700 से 1400 ईसा पूर्व, ठीक है। तो ये कहानी रही आपकी प्रागैतिहासिक एवं ताम्रपाषाण काल की। अब हम लोग बात करेंगे अगले चैप्टर में हड़प्पा सभ्यता के बारे में बात करेंगे।
और उससे भी आप देखेंगे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं। तो मुझे लगता है कि इसे पढ़ने के बाद आपकी परीक्षाओं में जो इस चैप्टर से क्वेश्चंस पूछे जा गए हैं उन्हें जरूर देख लीजिएगा। इससे क्या रहेगा कि आपका रिवीजन बेहतर तरीके से हो पाएगा और बेहतर तरीके से आप लोग समझ पाएंगे। और मुझे लगता है कि अपने आप को रखा करिएगा, या आप लोग ऐसा उदाहरण लिया करिएगा जिससे आप लोगों को समझ में आ सके। मानव के विकास के क्रम में आप अपने आप को रखिए, फिर सोचिए एक एक पॉइंट को जोड़ के रखिए। हम लोग जब आगे अकबर के बारे में पढ़ेंगे या किसी महाराजा के बारे में पढ़ेंगे तो उसकी जगह अपने आप को रख के देखा करिएगा, तो मुझे लगता है कि आपके माइंड सेट में लंबे समय तक वो जानकारी इकट्ठी रह पाएगी। ठीक है, और रटना कम ही है, जो आंकड़े रहते हैं उन्हें ही रटना है, बाकी आपको समझना होगा, उसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। ठीक है।